लड़कपन से ही मैं कुछ ज़्यादा लापरवाह रहा हूँ, इसलिए मेरी किताब की जगह किताब नहीं मिलती थी और ना ही कपड़े की जगह कपड़े ही। आते ही इधर उधर फेंक देता और ढूंढते वक्त शामत आती माँ की। माँ रोज कहती, पप्पू के बापू, इसके दहेज में चाहे अठन्नी भी ना मिले, मगर बहू ऐसी ला देना जो इसे मेमना बनाकर खाट से बाँध दे। पिताजी हंसकर कहते, क्यों परेशान होती हो पप्पू की माँ, अभी बच्चा ही तो है, बाद में मैं भी बड़ा हो गया। मगर मेरी आदतें वही पप्पू वाली ही रहीं। तो पिताजी के कान खड़े हुए। लोग वर ढूँढने के लिए खाक छाना करते हैं, लेकिन उन्होंने मेरे लिए बीबी खोजने में चार जोड़ी जूतियाँ घिस डाली। एक दिन उन्होंने खूंटी पर पगड़ी टांगते हुए कहा, लो पप्पू की माँ, तुम्हारी मुराद पूरी हुई। छोटी कैसी है पप्पू के बापू? है तो थोड़ी ही काली, लेकिन रंग तो दो ही होते हैं। अच्छी सेहतमंद भी है, पर सफाई से उसे बहुत प्यार है और हर सलीका जानती है। इसी बात पर रीझ कर मैं हाँ कह आया। तुम भी देखोगी तो निहाल हो जाओगी। बापू बाग बाग हुए जा रहे थे। उस लड़की का ख्याल करके ही मेरे होश उड़ गए, लेकिन शादी का जो चाव होता है, उसी पागलपन में घोड़ी पर चढ़ बैठा। भंवरे शुरू हुए ही थे कि गड्ढ मड्ड हुई। दुल्हन ने मुझे कुहनी मारकर कहा, सीधे बैठो जी, यूँ झुककर बैठना जरा अच्छा नहीं लगता। इस बात पर बापू ने माँ की तरफ देखकर मूंछों पर ताव दिया था और माँ ने इस तरह हंसकर सिर हिलाया था, मानो कह रही हो कि मान गए जी आपकी पसंद को। पप्पू के लिए ऐसी ही बहू चाहिए थी। मैं तो खुश था कि चलो अब माँ की हर तकलीफ यह संभाल लेगी। घर आते ही माँ बाप के पैर छूते समय राम कटोरी ने समझाया था, देखो जी, हम पैर छूने जाएँगे, इसका सही तरीका यह है कि पहले दोनों हाथ जोड़कर हमें प्रणाम करना है, उसके बाद उनके पैरों में झुकना है, फिर उल्टे पांव लौटना है, उनकी तरफ पीठ नहीं करनी है। इस बात को समझाने के लिए वह बापू के पैर छूने गई थी और वापसी में उसने फर्श पर पड़े मर्तबान के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे। मैं सोच रहा था कि अभी माँ चिल्लाएगी, बहू अंधी हो क्या जो कुछ दिखाई नहीं देता। मगर माँ बाप ने तो पैर छूने के इस सलीके पर इतने खुश थे कि उन्हें मर्तबान का जरा भी अफसोस न हुआ। माँ ने मेरे सारे काम राम कटोरी को सौंप दिए। मैं जितना लापरवाह था, राम कटोरी उतनी ही सलीका पसंद। जरा अच्छा नहीं लगता कहकर वह मेरे जूतों को पलंग के नीचे इतनी दूर पहुंचा देती कि सुबह सूट व टाई पहनने के बाद जूते निकालने के लिए मुझे फर्श पर लेटना पड़ता। मैं जांघिए को सूखने के लिए बाहर डाल जाता, पर वह शाम तक उसे स्टोर में पड़े संदूक के भीतर रख देती।
वजह ऐसी चीज़ों का बाहर दिखना अच्छा नहीं लगता। रामकटोरी सुबह सवेरे उठकर झाड़ू लगाएगी, मगर धूल उड़कर सोफे, बिस्तर और किताबों पर जम जाती है। वह उन्हें झाड़ती है तो धूल फर्श पर। फिर वह फिर से झाड़ू लगाएगी और बेशर्म धूल फिर सोफे, बिस्तर और किताबों पर। हार कर मैं कहता हूँ, रहने दो रामकटोरी, क्यों धूल में लठ भांज रही हो? मगर रामकटोरी झाड़ू लिए जुटी रहेगी। रहने दो जी, घर गंदा रहे तो जरा अच्छा नहीं लगता। इसी बीच सारी धूल रामकटोरी पर जम चुकी होती है और मैं हंसकर कहता हूँ, मगर इस वक्त आप बहुत अच्छी लग रही हैं। इस बात पर वह बिदक जाती, क्यों जी, जब मैं नहाकर निकलती हूँ या पाउडर क्रीम लगाती हूँ तब तो आप कभी नहीं कहते कि अच्छी लग रही हूँ। अब गंदी दिख रही हूँ तो आपको अच्छी लग रही हूँ। आप में धेले की भी अकल नहीं है। आपको मैली कुचैली औरतें ही पसंद। कहते कहते वह रोने लगती है। अब मुझे उसी का हथियार प्रयोग करना पड़ता, ऐसे मत रो रामकटोरी, इस तरह रोना जरा अच्छा नहीं लगता। मुझे घर में बनियान पहनकर बैठने की आदत है। वह मास्टरनियों की तरह तुरंत घुड़क देती, यह क्या तोंद निकाले बैठे हैं, चलिए कमीज पहनिए। मैं कहता, देखो रामकटोरी, गर्मी बहुत। उधर से तुरंत जवाब मिलता, मगर इस तरह नंगे बैठना जरा अच्छा नहीं लगता। जब कमीज बाजू से उधड़ी होती तो मैं कई बार टांका लगाने को कहता, मगर वह कानों में तेल दिए बैठी रहती। मुझे उपाय सूझता, कमीज उसके सामने फेंक कर कहता, यह फटी कमीज पहनना जरा अच्छा नहीं लगता। रामकटोरी मेरी भी उस्ताद थी। कमीज मेरे मुंह पर मारकर कहती, दर्जी के पास जाइए, बड़े घर की औरतें फटा पुराना सिएं तो जरा अच्छा नहीं लगता। रामकटोरी की रसोई भी देखने वाली होती। सबसे नीचे बड़े बर्तन, उनसे ऊपर छोटे बर्तन और फिर सबसे छोटे बर्तन मीनार की तरह सजाकर रखे होते। सबसे नीचे का बर्तन चाहिए तो सारे बर्तन उतारो। अपनी ज़रूरत का बर्तन निकालने के बाद सारे बर्तनों को फिर से उसी तरह सजाओ। गोया सजाना ना हुआ, सजा हो गई। मगर वह मेरी कहाँ सुनती, इसी चक्कर में लगी रहती। मैं चिल्लाता, बाद में सजा लेना, मुझे दफ्तर के लिए देर हो जाएगी। रामकटोरी हंसकर कहती, रसोई घर तो औरत का मंदिर होता है, यही गंदा रहे तो जरा अच्छा नहीं लगता। वह अच्छा लगने में ही लगी रहती। यही वजह है कि सब्जी वक्त पर नहीं बनती। मगर रामकटोरी खाने का डब्बा हमेशा पांच खानों वाला देती। इसका भी एक सलीका था। पहले डब्बे में एक साबुत प्याज और दो मिर्च, दूसरे में अचार, तीसरे में चटनी, चौथे में सब्जी और पांचवें में रोटियां। मैं चाहता कि सूखी रोटियां कागज़ में लपेट कर मांगूं और बस पकड़ लूं।
मगर उसका जवाब होता, इतना बड़ा अफसर अखबार में रोटियां लपेट कर ले जाता जरा अच्छा नहीं लगता। घर में सोफे पर बैठते वक्त मैं अधलेटा हो जाता या टांग पर टांग चढ़ाकर बैठ जाता तो वही घिसा पिटा जुमला कान छील देता है। नहाते वक्त मेरा ध्यान नहाने में कम और गुसल खाने पर ज़्यादा होता है। साबुन लगाने के बाद उसे साबुनदानी में रखकर ढक्कन लगाकर दाएं कोने में बने आले में इस तरह रखना पड़ता कि वह नीचे बैठे बैठे उठाया जा सके और गिरे भी नहीं। नहा चुकने के बाद तंग से गुसलखाने में ही कपड़े पहनो और आते समय बाल्टी को फर्श पर औंधा रखना होता था। फिर उस पर मग इस तरह रखा जाए कि खुले दरवाजे से वह साफ नज़र आता रहे। इन सलीकों और रामकटोरी की टोका टाकी से मैं बेहद डरता रहता और हर पल घबराता रहता कि कहीं कोई गलती ना हो जाए और उसका घिसा पिटा रिकॉर्ड ना सुनना पड़ जाए। इसके बावजूद यह मंत्र हमारे घर में गूंजता ही रहता। अब तो बच्चे भी बड़े चालू हो गए हैं, उन्हें डांटता हूँ तो तुरंत माँ के अंदाज में बोलते हैं, चुप पिताजी, जरा धीरे, यूँ डांटना जरा अच्छा नहीं लगता। तंग आकर मैंने एक दिन बापू से कहा, इस कटोरी पर आप ही टीजे थे, फिर मेरे पल्ले क्यों बांध दिया इसे? बापू माँ की तरफ देखकर हंसे थे, भाई यह तुम्हारी माँ तो मास्टरनी ही थी, बहू तो हेड मास्टरनी निकली। लेकिन तभी राम कटोरी आ पहुंची। मैं सोच रहा था कि अपनी तारीफ सुनकर वह फूल कर कुप्पा हो जाएगी, मगर उसने मुंह फुलाकर कहा, पिताजी आप इनसे मजाक ना करें, आप और जवान बेटे का इस तरह मजाक करना। मैंने तुरंत जुमला पूरा किया, जरा अच्छा नहीं लगता। राम कटोरी ने तुनक कर बापू से कहा, देखिए मेरी नकल उतार रहे हैं, इस तरह चिढ़ाना इस खाली जगह बापू को ने भरा, जरा अच्छा नहीं लगता, और ठहाका लगा दिया। राम कटोरी हैरान रह गई। उसने बड़ी उम्मीद से माँ की तरफ देखते हुए कहा, देखिए ना माँ जी, बाप बेटा दांत निकाल रहे हैं, इस तरह मजाक उड़ाना। माँ ने उसके मुंह से बात छीनते हुए कहा, जरा अच्छा नहीं लगता। इस बार ठहाका और भी जोर का लगा और इसमें राम कटोरी की आवाज़ सबसे ऊंची थी। मैंने खुशी से कहा, शुक्र है तुम भी हंस दी, रोई तो नहीं। राम कटोरी ने कहा, सब हंस रहे हो तो एक औरत का रोना जरा। तो दोस्तों कैसी लगी ये कहानी, लाइक करें, कमेंट में बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।